नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आ गई है बड़ी खुशखबरी। 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर आई नई अपडेट। चुनाव के बीच 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर कर्मचारियों को मिल सकती है बड़ी खुशखबरी। 18 महीने का डीए एरियर इस दिन आ जाएगा कर्मचारियों के खाते में। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकार 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कब कर्मचारियों के खाते में डालने जा रही है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आप central government के जॉब करते हैं तो आपको समय समय पर केंद्र सरकार की तरफ से कई तरह की सुविधाएं दी जा रही हैं। दोस्तों, उन सुविधाओं में है महंगाई भत्ता भी। महंगाई भत्ता जो 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा जो कोरोना काल में सरकार ने रोक दिया था, उस पर आ गई है नई अपडेट। दोस्तों, हाल ही में पेंशन भोगियों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है। उनके अनुसार इन कर्मचारियों की किस्मत चमकने वाली है। दोस्तों, डीए एरियर का अटका पड़ा पैसा केंद्र सरकार अब जल्द ही कर्मचारियों के खाते में डालने वाली है। साथ ही केंद्र सरकार फिटमेंट फैक्टर में भी इजाफा करने पर तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि दिवाली से पहले केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में 4% की बढ़ोतरी की थी। अब अगर सरकार फिटमेंट फैक्टर में इजाफा करती है तो महंगाई भत्ता 50% से अधिक हो जाएगा। इसके बाद केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी काफ़ी अधिक हो जाएगी। दोस्तों, केंद्र सरकार बहुत जल्द ही केंद्रीय कर्मचारियों के 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा ट्रांसफर करने वाली है। अगर ऐसा होता है तो पेंशन भोगियों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए यह एक बहुत बड़ी सौगात होगी और इसका फायदा 1 करोड़ से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को होगा। केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी के दौरान 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक डीए एरियर का पैसा कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को नहीं दिया था, जिसकी मांग लगातार कर रहे हैं। अब ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव 2024 से पहले कर्मचारियों के खाते में अटके पड़े पैसा डीए एरियर का पैसा कर्मचारी के खाते में डाल दिया जाएगा। अब जल्द ही केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों को 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर खुशखबरी मिलने वाली है। सरकार जल्द ही कर्मचारियों का पैसा उनके खाते में डालने जा रही है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।